नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे कि रैबिजोक्स डी कैपसूल का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, रैबिजोक्स डी कैपसूल को कैसे लेना चाहिए, और रैबिजोक्स डी कैपसूल की वज़से क्य side effects हो सकते हैं. Rabijox D. एक brand name है. Rabijox D. Capsule के अंदर दो दवाओं का combination होता है. Rabijox D. Capsule के अंदर salt composition Rabiprazole 20 mg और Domperidone 30 mg होता है. Rabijox D. Capsule पेट में उतपन होने वाले acid की मात्रा को कम करता है. Rabijox D. Capsule का उपयोग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर, बधजमी होने पर, खटी डकारे आने पर, सीने में जलन होने पर, पेट में अलसर होने पर, उल्ती आने पर और उल्ती आने का मन होने पर Rabijox D. Capsule का उपयोग किया जाता है. Rabijox D. Capsule को डॉक्टर एंटिबायोटिक दवाओं या अन्य दवाओं के साथ, दवाओं की वज़ह से होने वाले साइड इफेक्स को कम करने के लिए भी लेने की सला दे सकता है. जैसे दर्द को कम करने के लिए उपयोग की जाने वाली दवाओं की वज़ह से पेट में जलन, पेट में दर्द या पेट में अलसर हो सकती है. इसलिए इन साइड इफेक्स को रोकने के लिए भी डॉक्टर एबिजोक्स D. Capsule को दर्द की दवाओं के साथ लेने की सला दे सकता है. ज्यादा तर एंटिबायोटिक दवाओं के सामान्य साइड इफेक्स में उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है. इसलिए एंटिबायोटिक दवाओं की वज़ह से ये साइड इफेक्स ना हो. इसलिए आपका डॉक्तर रैबिजोक्स डी कैप्सूल को एंटिबायोटिक दवाओं के साथ भी लेने की सला दे सकता है. इसके अलावा रैबिजोक्स डी कैप्सूल का उप्योग कुछ मेडिकल कंडिशन्स जैसे गैस्ट्रिक अलसर, एसिड रिफलक्स और जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम को ट्रीट करने के लिए भी रैबिजोक्स डी कैप्सूल का उप्योग किया जाता है. जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम एक ऐसी स्थिती है जिसमें पेट में एसिड का उत्पादन बहुत अधिक होता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले साइड इफेक्ट्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में रैबिजोक्स डी कैपसूल की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसंट व्यक्तियों में Rabbijoke's D Capsule की वज़ से कुछ side effects हो सकते हैं। जैसे पेट में दर्ध होना, पेट से गैस निकलना, मुह में सूखापन होना, सिरदर्ध होना, शरीर की मासपेशियों या जोडों में दर्ध होना, चक्कर आना वद्दस्थ होने की समस्या हो सकती है. इसके अलावा रैबिजोक्स डी कैपसूल की वजह से कुछ व्यक्तियों में कब्स की समस्या भी हो सकती है. लंबे समय तक रैबिजोक्स डी कैपसूल का सेवन करने से यानि कई महीनों या कई सालों तक रैबिजोक्स डी कैपसूल को लेने से शरीर में विटामिन C, विटामि नहीं लेना चाहिए। लंबे समय तक या दिन में कई बार रैबिजोक्स डी कैपसूल को लेने से ऑस्टियोपोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है। ऑस्टियोपोरोसिस होने पर शरीर की हड्डिया बहुत ही कमजोर व अंदर से खोखली हो जाती है। रैबिजोक्स डी कैपसूल की वज़से ऑस्टियोपोरोसिस तभी होता है, जब रैबिजोक्स डी कैपसूल का सेवन लगातार एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए। अगर आप दिन में कई बार या लंबे समय से रैबिजोक्स D कैपसूल को ले रहे हैं, तो आपको कैल्शियम और विटामिन D के सप्लिमेंट्स डॉक्तर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए, ताकि ऑस्टियोपोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके, या आपको से भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवन भरपूर मात्रा में करना चाहिए, और विटामिन D के लिए हर रोज 10 से लेकर 15 मिनिट सुबह की धूप में बैठना चाहिए, अब हम डिसकस करेंगे की रैबिजोक्स D कैपसूल को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है, आम तोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर रैबिजोक्स D कैपसूल को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सलाह देते हैं, रैबिजोक्स D कैपसूल को खाना खाने से कम से कम एक घंटे पहले लेना चाहिए, रैबिजोक्स D कैपसूल की दोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है वैसे प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए रैबिजोक्स डी कैपसूल का सेवन करना रेकमेंडेड नहीं है लेकिन ज्यादा जरूरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को रैबिजोक्स डी कैपसूल को लेने की सला दे सकता है इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को रैबिजोक्स दी कैपसूल को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका रैबिजोक्स दी कैपसूल से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं